कर दोस्तों मीथ सीरेल काने वाला एपिसोड आप लोगो के लिए घना ही दिल्चस्ट देखने को मिलने वाला है दोस्तों जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से बात की जाएं इस समय मीथ हुडा की तो मीथ हुडा सबसे ज़्यादा प्रेशन नजरा रही है क्यों दोस्तों उसका बेटे की जिफे जीए उसकी बतकी बच्ची गायव हो चुकी है दोस्तों क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि इस समय बच्ची गायव होने के बाद में सबी लोग बहुत ज़्यादा चिंतिद नजरा रहे हैं कि आखिरकार मीथ हुडा की बच्ची कहा है क् चीकू गायव होने वाला था लेकिन चीकू की जिगे उसकी बच्ची जा चुकी है लेकिन अब मीथ हुड़ानेव साथ साथ हिदायत दी है कि अगर मेरी बच्ची को कुछ हुआ और मुझे पता लगा कि इन लोगों का हात है तो जिसके बाद में मैं छोड़ने वाली नहीं इसी को भी आप लोग जानते ही हैं कि इस समय सभी लोग बहुत ज़ादा patrim नजरा रहे हैं क्योंकि नखने को रोखा हैं। आप दोस्तों कहानी एक नया रूप देखने को मिलने वाला है जहां पर साफ साफ मीथूड़ा कहती हुई नजराने वाली है कि अब यह ऐसी घड़ी आ चुकी है कि हमें अपने दुस्मनों से बदला लेना ही पड़ेगा चाहे इसके लिए हमें कुछ भी क्यों ना करना अपने रिष्टे को सेटिफाई भी क्यों ना करना पड़े आप लोग जानते ही है इस समय पूरा दल बदल चुका है यहां तक ही मनमीत की बात की जाएं तो मनमीत ने बोल दिया है कि जो हो रहा है वो कहीं न कहीं बुरा तो हो ही रहा है उस सीज के खिलाप एक्शन लेंग को सस्काइब पिलने के बाद में दिए